आज मैंने बनाया शुद्ध एकदम फ्रेश धनिया पाउडर मसाला तो पहले तो इसे हमने दूप में सुखा लिया और अच्छी तरह से साफ कर लिया है और अगर आपके घर में धूप नहीं आती या बरसात कसीजन है तो आप इस तरह से कढ़ाई में गरम करके भी इसको अच्छे से पीश सकते हैं यह कढ़ाई में जब ज्यादा सा गरम हो जाए तो आप इसको मिक्सी में पीश सकते हैं तो यह इस तरह से बिना जंजट के बिना धूप में सुखा है पांच मिनट में आप कढ़ाई में इसको गरम करके जट से एकदम शुद्ध एकदम फ्रेस धनिया पाडर तैयार कर सकते हैं या फिर आप इसको दूपन सुखा कर भी इस तरह से बीस कर स्टोर कर सकते हैं इस तरह से पिसा हुआ धनिया आप एक प्लास्टिक के एरटाइट डिप भी में इस तरह से स्टोर करके रख सकते हैं इस तरह से पिसा हुआ धनिया आप सालों तक स्टोर करके रख सकते हैं यह कभी खराब नहीं होता मेरे वीडियो अगर आपको पसंद आया तो प्लीज यसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और मेरे चैनल रानीस क्रियेटिव होंगो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए शो थैंक्स पर वाचिंग बाई बाई अबाइ